Hello my dear friends, आपका मेरे channel current study पर स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण 2019 हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आपका स्टार्ट हो गया है। आपका रजिस्ट्रेशन की डेट आ चुकी है दोस्तों। 27 जून से इसकी दोस्तों दोपहर से इसका रजिस्ट्रेशन होने लगा है। तो आप दोस्तों जाइए और साइबर कैफे पर आप रजिस्ट्रेशन अपना कराइए। दोस्तों इसमें हम आपको बताने वाले हैं, आपके दोस्तों सचिव जी हैं दोस्तों अनिल भूषण चतुर्वेदी। यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं अनिल भूषण चतुर्वेदी सचिव जी ने एक नोटिस जारी की है। उन्होंने इसमें बताया है कि आपके रजिस्ट्रेशन की कब से डेट आपकी आरंभ हुई है, कब से दोस्तों आपका इसका डेट लास्ट हुई है। इसमें दोस्तों और भी कुछ नियम बताए हैं, तो आप वीडियो के साथ बने रहें। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके काउंसलिंग तक मैं आपके साथ बना रहूँगा। आपको आगे भी डिटेल में जानकारी बताता रहूँगा कि आपको कॉलेज में काउंसलिंग और आपकी क्या क्या आपका योग्यता क्या होनी चाहिए, आपकी फ़ीस क्या होगी, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इस नोटिस को हम आपको बताते हैं कि ये सर ने आपको सचिव जी ने क्या नोटिस दी है। तो इसमें दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन के लिए इन्होंने नोटिस दी है कि आप जब रजिस्ट्रेशन करने जाएंगे तो आपको क्या क्या सावधानी रखना है, नहीं तो आप रजिस्ट्रेशन से हो सकते हैं, अभी रजिस्ट्रेशन से ही हो सकते हैं बाहर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण 2019 हेतु इच्छुक एवं अन्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करते हुए अभ्यर्थियों को निर्देशित किया जाता है। तो इन्होंने निर्देशित किया है। तो पहला पॉइंट दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपको समझिए, यहाँ पे लिखा है दोस्तों, आप इसको ध्यान से देखिए, लिखा है कि अभ्यर्थियों को अपने आवेदन ऑनलाइन आवेदन में अंकित प्रविष्टियों में संशोधन का कोई अवसर देय नहीं है। अर्थात दोस्तों आप जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आप कोई गलती करते हैं तो उसमें संशोधन का कोई अवसर आपको दिया नहीं जाएगा। अतः यह दोस्तों आप देखिए यहाँ पर, अतः अभ्यर्थी के डीएलएड प्रशिक्षण 2019 आवेदन ऑनलाइन आवेदन के समय पंजीकरण एवं फॉर्म फाइनल सेव करने से पूर्व, यहाँ पर दोस्तों देखिए फाइनल करने से पूर्व अपने आवेदन अंकित प्रविष्टियों का मिलान मूल अभिलेखों से अवश्य करें। अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन को फाइनल सेव करने से पूर्व इस आशय की घोषणा पत्र को चयन करना अनिवार्य होगा। तो ये दोस्तों जब आप ऑनलाइन फिलअप करेंगे, ऑनलाइन आप दोस्तों उसको करते हैं, तो जब लास्ट आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, फाइनल सेव करना होगा, तो आप उसके पहले आपको ये आपको दिखेगा जो कि आपको कंफर्म करना होता है कि आप ही इसके जिम्मेदार होंगे। तो ये क्या होता है दोस्तों, इसको मैं पढ़ के आपको बताता हूँ। ये है दोस्तों, मैंने ऑनलाइन आवेदन के अंतर्गत किए गए रजिस्ट्रेशन का प्रिंट निकाल कर निकाल कर उसमें की गई प्रविष्टियों का मिलान मूल अभिलेखों से कर लिया है एवं उसे सही पाया है तथा मैं अपने रजिस्ट्रेशन को फाइनल सेव करने हेतु पूर्णतः सहमत हूँ। फाइनल सेव होने के उपरांत मुझे अपने आवेदन में संशोधन करने का कोई अवसर देय नहीं होगा। अर्थात दोस्तों आप ही इसके जिम्मेदार होंगे। अगर आप गलती करते हैं, आप रजिस्ट्रेशन में गलती करते हैं तो इसकी सरकार आपकी इस साइट की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। बीटीसी बोर्ड आपका इसका कोई जिम्मेदार नहीं होगा, आप खुद होंगे, क्योंकि आपने पहले ही वचन दे चुके हैं कि मैं ऑनलाइन जो कर रहा हूं इसमें अगर कोई गलती होती है, मैं फाइनल सबमिट कर रहा हूं, अगर कोई गलती होती है तो इसका जिम्मेदार मैं हूं, इसमें कोई संशोधन करने का मुझे अवसर नहीं दिया जाए। तो ये आप इसको कंफर्म कर लिए पहले ही। तो ये दोस्तों आपका ये पहला पॉइंट था। और दूसरा पॉइंट आपका दोस्तों है डीएलएड प्रशिक्षण 2019 ऑनलाइन आवेदन से पूर्व वेबसाइट पूरे अभ्यर्थी वेबसाइट पर उपलब्ध शासनादेश और निर्देशों को सही से अध्ययन कर लें। ये दोस्तों नोटिस जो जारी की है सचिव जी ने, ये आपको बताएं कि ये आपको सही से भली भांति अध्ययन करके तभी ही रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। तीसरा पॉइंट ये दिया दोस्तों कि डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण हेतु राज्य सरकार की संबद्धता प्राप्त अल्पसंख्यक संस्थानों द्वारा डीएलएड प्रशिक्षण 2019 के अंतर्गत प्रवेश चयन की कार्यवाही उक्त शासनादेश दिनांक 25/6/2019 में निर्धारित शैक्षिक योग्यता अर्हता आयु शासनादेश दिनांक आपका 25/6/2019 के बिंदु 11 में अल्पसंख्यक संस्थानों के निर्देश आपके निर्देश अनुसार संपादित कराई जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ तो आपका अल्पसंख्यक की बात की गई थी, हम दोस्तों यहाँ बात करते हैं आपको ये तो आपको जो डेट आपको शासन ने जारी किया आपको 25/6/2000 वो ऐसे जारी किया गया है। हम बताते हैं दोस्तों आपकी जो ऑनलाइन की रजिस्ट्रेशन की डेट है और आपके दोस्तों ऑनलाइन के रजिस्ट्रेशन की अंतिम डेट कब है, ये सब कुछ डिटेल करने वाले हैं। तो आप बने रहे चैनल के साथ, हमारे वीडियो के साथ बने रहें, हम आपको आगे भी ऐसे बताते रहेंगे। तो दोस्तों आप चौथा पॉइंट आपको दिया है ऑनलाइन आवेदन शैक्षिक अर्हता आयु आवेदन पत्र चयन का मानक अन्य शर्तों सहित सामान्य परिचालित संबंधी, ये सब कहाँ करेंगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और क्या होना चाहिए। आपके पास शैक्षिक अर्हता होनी चाहिए, योग्यता होनी चाहिए, आवेदन शुल्क होना चाहिए, चयन का मानक जो होगा, अन्य शर्तों सहित अन्य सभी जो कार्य होंगे वो आपकी इस साइट पर होगा, updled.government.in पर उपलब्ध होगा। तो इसी वेबसाइट पर आप देखिए दोस्तों, इसी वेबसाइट पर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आवेदन शुल्क जमा करने, दोस्तों यहीं पर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म करना है। कौन साइट है दोस्तों, updled.government.in पर, यहीं पर जाकर आपको करना है। और दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आवेदन शुल्क जो जमा करने के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लिंक होगा, वहाँ से आपको शुल्क जमा करना है और वो भी ऑनलाइन आवेदन पत्र उपलब्ध है। दोस्तों यहाँ पर एक और भी पॉइंट है कि आपका ये ऑफलाइन कुछ भी नहीं होगा, टोटली ऑनलाइन है। ठीक है दोस्तों। और आपको दोस्तों मैं बताता हूँ कि आपके क्या है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रारंभ होने की तिथि। तो दोस्तों ये आपका 27/6/2019 अपराह का मतलब है आपका दोपहर 12 बजे से आपका 27 जून से स्टार्ट हो गई आपके रजिस्ट्रेशन की डेट 27 जून 2019 के दोपहर से। उसके बाद दोस्तों इसकी अंतिम तिथि है ऑनलाइन पंजीकरण की जो रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि है वो 11 जुलाई 2019 शाम 6 बजे तक है। 11 जुलाई। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूंगा कि आप जल्द से जल्द आप रजिस्ट्रेशन कराएं, नहीं बाद में आपकी साइट बिजी चलने लगती है और दोस्तों आप रात 12 बजे तक परेशान होते हैं कि आपका कब होगा, कैसे होगा। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप पहले से ही कोशिश करिए कि आप जल्द से ही जल्द, आप देखिए नहीं कि वो अभी नहीं कराएं, हम नहीं अभी नहीं कराएंगे, आप पहले जाइए, आप रजिस्ट्रेशन अपना आप कराइए। तो रजिस्ट्रेशन जल्द से जल्द कराएँ दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों, तीसरा पॉइंट है आपका ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि। तो ऑनलाइन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि आपकी कितनी है दोस्तों? ये आपका 12/7/2019 है। कितना दोस्तों? 12/7/2019, अर्थात एक दिन बढ़ाया गया है दोस्तों। ऑनलाइन की रजिस्ट्रेशन की अंतिम डेट कब है दोस्तों? ये 11 जुलाई है और ऑनलाइन शुल्क जमा करने की एक दिन बढ़ाकर 12 जुलाई रख दी गई। और दोस्तों चौथा पॉइंट आपको दिया है यहाँ पर, शुल्क पूर्ण आवेदन के प्रिंट आउट लेने की अंतिम तिथि 13 जुलाई है। ये भी एक दिन बढ़ाई गई है दोस्तों, मतलब आपका वो 11 दिन है, फिर 12 दिन और 11 तारीख को है और वो 12 को है। और फिर आपका पूर्ण आवेदन की प्रिंट जो मिलेगी आपको, अंतिम डेट आपको दिए गए है वो आपका 13 जुलाई है। इसके बाद कोई डेट दोस्तों नहीं है, 13 जुलाई लास्ट डेट इसकी है प्रिंट आउट लेने की अंतिम तिथि। और दोस्तों यहाँ पर एक पॉइंट और दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको दिया गया है, ऑनलाइन माध्यम के अतिरिक्त अन्य किसी माध्यम से आवेदन स्वीकार और विचारणीय नहीं होंगे। आप ना डाक के द्वारा ना आप ऑफलाइन किसी भी के द्वारा आपका फॉर्म आपको स्वीकार उनको नहीं किया जाएगा उनका फॉर्म। तो इसलिए विशेष ध्यान आपको ऑनलाइन ही सब कुछ होना है। आपके सचिव जी ने ये बताया है, अनिल भूषण चतुर्वेदी, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज। ये 26 की डेट की निकाली गई है दोस्तों नोटिस। तो आप चैनल पर नए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगले वीडियो में दोस्तों आपको मैं बताऊंगा कि क्या योग्यता होनी चाहिए कि आपको कॉलेज में एडमिशन के लिए दोस्तों योग्यता क्या होनी चाहिए, कॉलेज की कितनी फ़ीस होती है, गवर्नमेंट कॉलेज की कितनी फ़ीस होती है, आपके प्राइवेट कॉलेज की कितनी फ़ीस होती है दोस्तों, कैसे आपको क्या पूरा डिटेल में बताऊंगा। आप चैनल पर नए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें। धन्यवाद।